बैंकिंग शेयर डेबिट ये क्रेडिट एक ऐसी टर्म जो इस समय बैंकिंग के साथ नहीं जुड़ी हुई बलकि आपके खाते के साथ जुड़ी हुई है आपके खाते से क्या पैसे डेबिट हो रहे हैं फिर क्रेड़िट हो रहे हैं ये आजकल बैंकिंग शेर डिसाइड कर रहे हैं तो इसलिए बैंकिंग को ही लेकर आज हमने स्पेशल करने का मन रखा और साती सात उम्मीद ये भी करते हैं क्योंकि 33% मार्किट में वेटेज अग को दिखेगा तो इसलिए बैंकिंग शेर पे आज हमारी खास पिश्कस में आपका स्वागत है मैं हो डिम्पी कालरा मैं साथ मेरे सायोगी अंचल भी है सबसे पहले अंचल के पास ही चलेंगे और सारी रूप रेखा मैं आपके सामने रखता चलूँगा कि कौन-कौन से शे बलकि ट्रेडिंग कॉल्स में भी कनवर्ट करेंगे चोटी बड़ी अवदी सब के लिए लेकिन पहले बैंकिंग की प्रॉब्लम क्या है क्यों बैंकिंग इस जगे पर आके खड़ा हुआ है कि हमको आदे घंटे के स्पेशल के साथ ये समझाना पड़ रहा है कि बैंकिंग ये डेबिट है ये एक्चुली में क्रेडिट होने का मौका दे रहा है तो पहले अंचल से ये समझते बैंकिंग की प्रॉब्लम क्या आँचल बताए आप बैंकिंग की प्रॉब्लम डिंपी बहुत बेसिक है और काफी समझे चल रही है एंपिये ये मैनेजमी उपार है और उपर से आरबिया ने जिस तरह से और कड़े कदम उठाए हैं स्ट्रिक्नेस बढ़ा दिये तो जो एंपिये हैं ये चोटी अफ़ी में आपको और बढ़ या इससे बढ़ जाएगा वो भी नहीं पता किन-किन बैंकों पर ये इंपक्ट डालेगा वो अभी क्लियर नहीं सिर्फ छे बैंकों के नामा है तो ये फ्रॉट जैसे से बढ़ेगा ये इशू और जादा क्रियेट कर लेगा बैंकिंग स्पेस के लिए तीजरा बड़ा बैंकिंग दिक्कते हैं इस समय बैंकिंग के लिए जो शॉर्ट टरम ही नहीं एक लॉटर टरम इंपक्ट डाल सकती है अक्रोस स्पेस ठीक है तिया पर बैंकिंग सेक्टर की बेसिक मुश्किले आपके सामने रखती हैं हम शोः को बहुत असान भाशा में असान तरीके से सामने रखने की कुशिश कर रहे हैं ताकि आप ना के वह इस बैंकिंग के बारे में थोड़ी जानकारी से अपडिटीड हो जाएं बलकि इसमें कैसे सौधे खड़ी करने हैं तो कैसे मैनेज करना है यह आपके सामने पूरा रख रहे हैं मैंसा दो मेमान है संजीव बसीन फोन लाइन से जुड़ चुके हैं साथ ही गोरांगशा भी है अंदोरे से बाचित करके जानेंगे अपके पहले सोधे लेकिन ठीक उसे पहले शुरुआत करते है देश के सबसे बड़े सरकारी बेंग यानि कि SBA के साथ SBA की पहले जाना है यह था सिती देखिए क्या उसकी बैलंशीट कहती है क्या उसके लिए एहम ट्रिगर है उसके बाद SBA पी आपको ट्रेडिंग कॉल भी मिल जाएगी SBA का इस समय की सिचूशन यह कहती है कि SBA इस स समय की सिचूशन SBA की आपके सामने है अब जड़ा कुछ ट्रिगर्स देखिए SBA के अंदर करी 12 मामले जा चुके हैं लेकिन अब तक की जानकर यह है कि शायद हो सकते हैं को हेरकट जादा लेना पड़ जाए अभी इनका विले हुआ है तो खर्च सोड़ा बढ़ गया भी उसका फ्रूट साना शुरू नहीं हुए है तीसरी इंपॉर्टन बात कि पावर सेक्टर को लेकर जो रिकवरी फास्ट होनी चाहिए थी वो नहीं मिल रही है इनका एक्स्पोजर सबसे जारा वही है और इसके लवाद जो लोन की ग्रोथ है उसमें भी तीन तीम हाईयों से लगातार सुस्ती बने हुई है ये कुछ एक बेसिक जानकारी है जो SBA के सामने हम आपके सामने रखना चाहते थे अगर आब आज के मेमानों जे आपके लिए वियू रखते हैं गोरंग शुक्रिया पहल तो समय देने के लिए SBA पर सर आपका वियू क्या है सिचुशन के ऐसा लग तो रहा है कि शायद इस बार के तिमाही नंबर्स थे उसके बाद शायद बुरे तिमाही नंबर्स नहीं आएंगे लेकिन रिकवरी को लेकर थोड़ी चिंता है प्राइजिंग को लेकर भी सर थोड़ी चिंता है आप बताएंगे एक महीने के लिहास से एक साल क के लिहाद से कैसी इसमें ट्रेट करना है कि एक मेने एक साल तो नहीं समय अगर आप निवेशित है या निवेश करना चाहते हैं तो आपकी जो समय सिमाओ करीब देड़ दो साल या उससे अधिक हो तो जादा उच्छी दोगा पहली बात दूसरी बात अगर आपके पास जोख तिमाईों से सालों से वो अगर आप तुल्ला करें सरकारी बैंक और नीजी बैंक तो नीजी बैंकों ने बहुत शानदार अटपा किया है और इस तरपर जहां पर खड़ा है और जो खबरे हैं और जैसे अंचल भी जिकर कर रहे थे नियमों में परिवर्तन बदलाओ मवदी तक चलता रहेगा लेकिन हमारी डिस्क्लोजर यह है कि स्टेट बैंक ओफ इंडिया पर हमारी खड़ीदारी की राय है और अगर आपका नजरिया देड़ दो साल यह उस्ताधिक का है तो तीन सो पैतालिस का लक्षम बना कि चल लगा यह दरूर कहना चाहूंगा कि उठा पटब होगी जो खम जिलने की समता ऊपर के तरफ होनी चाहिए तो ठीक है आप लंबी अफदी के साब से ट्रेड लेना चाहें तो ले सकते हैं संजीर बसीन भी है में साथ संजीर जी आपकी राय क्या है एस वी पर क्योंकि जो डाटा हमने अब तक शेयर किया है उसे साथ से लग रहा है कि चोटी अफदी में उतनी तेजर रिकवर करके शाद नहीं आएगा तो देखिए दिंपी वो तो मार्केट का सेंटिमेंट है कि आपने पी एन बी ने एक डिस्क्लोजर दी है अभी आज का नहीं है छे साब से है और इतना डैमेज होएगा नहीं आपने तो अब चाहिए तो से लगता है तो स्टेट बैंग विल बी की बिकास ट्रेजरी प्रॉफिक अंड ग्रीट ग्रोजर रिटेल साइट पॉड़ वेड़ का रहा है यह जो एक नया जो फैर आया है अगर आपने है तो बार नहीं होएगा इसनी जादा इस्ट्रेस नह रिस्क रिवाड लेने की तो स्टेट बैंग विल टॉफिक ठीक है दोनों मैंनों ने मत्तो किया है कि आप बाय तो कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा इस चीज़ के साथ की थोड़ा सा जोकिम है आप उसको ज़रूर मैनेज कर लीजेगा अगर हो जाता है तो आपको अच्छा रिटन देगा एक साल दो साल और संजीव तो यह भी कह रहे हैं कि अगर एक महीने के साब से भी आप वियू रखना चाहें तो थोड़ा ही गोता लगेगा लेकिन यह अच्छी ऑपर्चनिटी होगा पाय करने का तो फियर में खरीदारी बनती है यह संजीव जी की से आएगी यह बैलेंस चीट कैसे मैनेज होगी इनकी सिर्फ आजकल यह जाना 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 जरूर है लेकिन फिर भी ग्रॉस एंप बारा परसंट है नेटें पर साड़े साथ परसंट है यह पैसा जो 11,500 क्रोड़ के घाटे का है घोटाले का है यह पैसा अभी तक इस पहले विजनिंग भी दोगुना से ज्यादा पड़ी है को रांग आपके रिकमेंडेशन पी एंबी पर सुरते हाल में तो जोकुम बहुत उपर के तरफ है दूसरी बात यह जो पूरी तेकिकात होगी और क्या उबर करके आएगा उस पर कोई टिपनी हम अभी नहीं कर सकते हैं कि कि यह पैटर ऑफ इन्वेस्टिकेशन डिस्क्लोईजर यह देना चाहूंगा कि PNB, Bank of India, Corporation Bank, Oriental Bank of Commerce, यह सब सरकारी बैंक उपर हमारी काफी लंबे समय से देड़ दो साल से विक्वाली की राय है और आस करके PNB के उपर मेरे ख्याल से जब तक यह clarity नहीं आती कि यह मसला क ठीक है, नहीं है तो जूरत नहीं है तो आप बेज़ दीजिए तो गरांग की राय तो हर लिहास से फिलालवे PNB में निवेश करने की नहीं है, जब तक clarity नहीं आती है, संजीर जी आपकी राय चाहिए PNB पर तो stock 25% कर चुका है, correct कर चुका है, I think कि जो damage है वो इतना जादा होएगा नहीं, collateral damage की बात है, the noise is bigger than the event, I think sooner rather than later government interventions will play out, अगर आप fear खरीच सकते हैं तो 165 रुबे की book value है, जो असको आप discount भी करें, तो भी आपको 0.6, 0.7 time price to book मिल रहा है, North में उसकी सबसे बड़ी growth pattern है, MSME की book है, तो like I said, अगर आप ये fear में rhetoric को ignore कर सकते हैं, तो 120 has been a classic bottom in the last one year, I am not advocating कि आपको immediately इसमें return आएगा या इसमें गट भी सकता है, लेकिन it makes on a value pick to play that, because it's not a small bank, और हमें पता है कि LIC and government of India will definitely include more funds, so in the longer run I would say you could get targets of 165 to 170 in the next one year. ठीक है, एक साल के लिहासे तो ठीक है ये bank, संजीव जी कह रहे हैं, लेकिन एक महीने के लिहासे ठीक नहीं है, तो इसलिए रिपोर्ट कार्ट इसका बन के आजाएगा, एक महीने के लिए ठीक नहीं है, बलकि एक साल से दो साल के अवधी के लिए आप इसमें जरूर रखे तो आपके सामने ये रिपूट कार्ट अभी आ जाएगा बैंक ओफ बड़ोधा अभी तीसरा शेर है इसके सामने आपके आप राय रखते हैं किसमें क्या करना है खैर इसका मुनाफ़ा 112 करूर का है इसका भी 11% के आसपास का एंपीज है नेट एंबेवी करीब 5% के आसपास के दो अच्छी चीज़ें कि इनके जो एंपेज हैं उसमें लगाता सुधार हो रहा है लोन वुक में अच्छी ग्रोध दिख रही है बुरी चीज़ें है कि इन्होंने प्रोविजिनिंग 50% की किया है क्वाटर 3 के अंदर तो प्रोविजिनिंग को देखके अभी भी लगता है इनको धर लगता है कि शायद इनका पैसा कहीं दूपना जाए गोरांग आपकी रिकमेंडेशन बैंक को बोड़ोधा पर वेल ये भी एक बैंक है जिसने बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है तिम्हाई में अगरा देखें और खास करके जो हाली के नतीजे आयते तीसरी तिम्हाई के वह बहुत ही उत्सा जनक और हमारा जो विश्वास था उसको रिइंफोर्स किया है इन टरम्स ओफ खरीदारी की जो राहे है हमारे एक बात है कि ये काफी लंबे समय से दाइरे में गुमता रहता है लेकि लेकर के हम काफी उटसाइट है क्योंकि जो आशा की तिरणे हमें दिखाई दिए तीसरे और दूसरे दिम्हाई नतीजों वो काफी सक्षम रूप से परीवटन लाने की पूरी मौजूब की रखता है तो उसलिया से 210-225 तक के हमारे लक्षान के बैंक ओफ बरोदा के लंबी अफदे के लिए ओक है लंबी अफदे के लिए आप इसमें ट्रेट ले सकते हैं अगर आपको एक महिने के हिजाब से देखना तो फड़ा रूप जाएएगा थोड़ी और इसके नदे क्लियरिटी आ जाए हाँ एक साल दो साल के लिए बैंक ओफ बरोदा चुनिंद अपले हैं आप इसमें आ सकते संजीर जी मैं आपके पास बैंक ओफ बरोदा का वीव भी जानूंगा लेकिन इस बिच मैं कैंडर बैंक के बारे में दर्श्कों के सामने रख दूँ क्योंकि एक और सरकारी बैंक है इसका ब्योरा भी आपको सामने रख दूता हूँ मुनाफा करीब 126 करोन एंपेस के 10% ओने 7% के नेट एंपेस इसके पास भी है तो ये भी एंपेस से भरा भरा हुआ शीर है ये तो दिख रहा है खर एक दो चीज़े जो इंपोर्टेंट है वो ये देखें इनके निम अब तक के सबसे कम है इस बैंक के एक मुश्किल के बात है असेट क्वालिटी पाभी दबा अब बारोडा और स्टेट बैंक पे हम काफी पॉजिटिव हैं इन दो सेंस के बैंक को बारोडा की जो मैलिजमेंट है वो बहुत ही पूदेंट है लास्टेट साल में मिस्टर जैकुमार है ताना रुटरफुल जॉब उन्होंने बैंक की लेंजिंग की है और आगे जाते ह लगता है इस फिस फैर्षा जुभी बैठ काफी एक कोपिर्ड लंडियंगी के लिखा इंख लगए कैंडरा बैंक इसमें धियन थोर्फेलोर जोरुल जर्ग पड़ेगा व्या कंडरा थे-सिनी के लिख जफ्टा बढेंगे तो प्रॉटरीनिक पूद शॉट भर जाएंग और ट्रेजरी का प्रोफिट, ट्रेजरी का लॉज कुछ समय तक रह सकता है विकॉज आप माक्तू मार्केट लॉस्स आप बॉंडी तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको लोवर लेवल मिल सकते हैं लेकिन हमें लगता है यहाँ पे आपको रुजान बैंक आप बरुड़ा पे जाधा रखना है ठीक है अगर आप बैंक आप बॉड़ोदा केंडर बैंक में संजीव की राय देखेंगे तो बैंक आप बॉड़ोदा पे जादा बुलिश दिक रहे हैं एक महीने के लिहास से भी और एक साल के लिहास से भी रही बात केंडर बैंक को लेकर केंडर बैंक को लेकर उनका व्यू है कि छोटे यानि कि एक महीने के लिहास से भी थोड़ा रुड़ जाईएगा हाँ दो साल के अवधी है तब तो ठीक होगा लेकिन एक साल के लिए भी आपको नहीं आना है ना के विल एक महीने के लिए आना है एक साल के लिए भी नहीं आना कैनरा बैंक में दो साल के हिसाब से आप चाहें तो निवेश कर सकते हैं संजीव की दोनों शेयर्स पे रिकमेंडेशन बैंक आफ बड़ोदा पे और कैनरा बैंक पे भी आपके सामने हैं मैं साथ एक और बैंकिंग एक्सपर्ट हिमेंदर हजारी भी जुड़ी है हिमेंदरी जी पहले तो शुक्रिया समय देने के लिए इस समय की बैंकिंग की सिचुशन ये कहती है कि फ्रॉड भी है और सरकार एंपे क्लीन करने की बात भी कर रही है क्या ज़्यादा ठीक हो रहा है बैंकिंग की तबित खराब हो रही है बैंक ठीक होने के कगार पर है जो भी है विश वो बाहर निकल के आ रहा है देखो क्या होने वाला है कि यह रिवाइज आर बी आई गाइडलाइन बैंकों को दिया है वो बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है बैंक के लिए क्योंकि उनका सब रिस्ट्रक्टर स्टैंडर्ड लोन्स उनका सब यह ओल वो स्कीम्स थे वो सब NPA बन जाएंगे और वो NPA भी बन जाएंगे और फिर यह IBC को जाएंगे IBC में पहले साल में ही कुछ 50% प्रोविजनिंग भरना पड़ेगा अभी भी बैंक का सब लॉसेज है वो पुराने NPA के लिए प्रोविजनिंग कर रहे हैं depreciation of investments के करते हैं और अभी fraud भी होने लगा है उसके ज्यादा इससे अभी बहुत बड़ा bad debt provisioning आने वाला है और यह सब corporate book का है तो एक साल डेट साल मुझे ऐसा लगता है कि बहुत pressure होने वाला है यह banks earnings में तो मुझे ऐसा लगता है कि यह this entire sector should be avoided करहें मेंदर का मानना है कि एक साल करीब लग सकता है और इससे भी थोड़ा मुझे होगा अभी बैंकों को recover कैसे आना है इसमें सरकार की भागेदारी भी बहुत important है इसमें banking management की भागेदारी भी बहुत important है कि कितनी smartly वो अपने NPS को कम करके growth भी दिखाएं अगर अर्थवस्ता में कहीं भी green शुके या फिर वैसी growth को साइन दिख रहे हैं तो यह सब चीज बहुत important है एक छोड़ा ब्रेक ले लेते हैं जानकारी और trade दोनों का combination इस banking share के debit or credit में लगातार आपको मिलेगा एक छोड़ा ब्रेक के लागाएं सुनो तो अपने दिल की, सुनो तो अपने दिल की, लक्स कोजी ब्रेक के और एक बार फिर आपका स्वागत है, banking shares पे एक पूरा खास शू है जिसके आप यह जान पारें कि कौन से बहतर share है और banking को लेकर इस समय क्या सोच, क्या runningity होनी चाहिए अब थोड़े पहले हमने केनरा बैंक पर डिसकस किया, अब मिस्टर भसीन के आपने राय सुन ले होगे लेकिन गुरांग का क्या व्यू है, एक बार जड़ा वो भी दिख लेते हैं गुरांग आपका केनरा बैंक पर क्या है, एक महिने का और एक साल का पर निराशा बहुत बड़े प्यवान है पर है और आशा की उमीद बहुत कम और परिवर्तर नतीजों को लेकर के गुंजाईश सुधार हो वो बहुत कम लग रही है तिप्टी हमारी विक्वालिक ही राय थी और नीचे के जो आकलन थे हमारे लक्षान के वो मुकमल होने के बाद हमने यह पर्टिकलर रिपोर्ट ही ड्रॉप कर दिये तो और अबी थोड़ास से धूर ही रहना चाहिए इस पर थोड़े मुश्किल है यही बात मिस्टर बसीन भी कह रहे है कि कैंडर बैंक में फ़ड़ा दवाव रहेगा तो दोनों एक्सपर्ट का व्यू कैंडर बैंक को लेकर ज़्यादा बुलिश नहीं है अब ज़रा कुछ ऐसे बैंकों पर आयाते हैं जो की निजी बैंकों के लीडर है बात करेंगे सबसे पहले आईसी ऐसे बैंक की क्योंकि किसी का दुकसान दूसरे का फायदा बन जाता है आज कर शेर अच्छा लगने लगा है आपको भी अच्छा लग रहा है ये वर ज़रा जान लेंगे पहले ज़रे इसके फिगर्स देखे मुनाफ़ा 1650 करोट एंपेज में खेर ये भी भरभर के एंपेज देता है मिस्टर बसीन आपके रिकमेडेशन आईसे से बैंक पर तो प्राइवेट साइड में कॉपरेट लेंडर में इसने किताब को काफी काफी देर से क्लेंज आउट कर दिया है ये जो नून नॉम्ज है में उसकी स्लिपिज़ कम हो गए थे, वो थोड़ा से बढ़ सकते हैं, बट अगर आप कॉपरेट साइट पे लेंडिंग और एक्सपैंशन ओन कापेक्स देखेंगे, तो I think ICICI will be one of the key conduits, प्लस, it's a very liquid stock, it is a must in most foreign and domestic portfolio, तो हम ये कहेंगे कि इसका भाव 375 इन दे नेक्स्ट 9 to 12 months. थोड़ा बहुत दुख और दर्ब होगा परिवर्तन को देखने के लिए, लेकिन जो खास करके तीन तिमाई के नतीजे हमने देखे लिए, उसको देखकर के हमारा उत्सा और भी बड़ा है, और 380 तक के लक्षांग तो फिलाल है, लेकिन अगर हमारी जो उमीद थी उसी त पास करके चले उसको भी बिल्कुल बेशक और यहां पर भी हमने परिवर्तन जब तुलना करते हैं, तो आप अंडर परफर्मिंग बैंकों में दो दिग्रिज बैंकों की तुलना करते हैं, एक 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 तुसरा है एक है तो